यह टोपिक काफी सीरियस है अगर आपने क्रिप्टो में इन्वेस्ट किया है और आपने कहीं पे भी फिक्स डिपॉजेट किया है यह फिर बोरों आप करते हो क्रिप्टो आपको यह वीडियो जरूर देखना चाहिए तो फिलाल जो इंडिया में क्रिप्ट के उपर जो टेक्स लगा है इसके कारण जो लेंडिंग प्लेटफोर्म है ट्रेडिंग प्लेटफोर्म है उन सभी के यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि हालत एकदम खराब है आप सभी आउगात होंगे अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा है जो वॉल्ड है उसने ट्रेडिंग बंद कर दिया डिपोजिट विड्रॉल बंद कर दिया है डिटेल में डीप में समझना चाहते हैं आई बेटन में आपको लिंक मिल जाएगा आप सिंपली वो वीड से वो confusion में होंगे and simply मुझे लगता है कि बहुत बड़ी मात्रा में वेटरॉल हो रहे हैंगे इसलिए CoinDCX भी आके अपने ट्वीट करता है जो कि नीरत जी CoinDCX के co-founder है उन्होंने simply tweet किया है and क्या सच में वॉल्ड के बाद में जो CoinDCX है वो भी हाँ पे ऐसा कुछ कर सकता है उसके अलावा यहाँ पे CoinDCX ही क्यों बिट BNS है उसके साथ भी क्या जैसा वोल्ड के साथ हुआ है ऐसा हो सकता है क्या कि बिट BNS भी बहुत बड़ी हाई मात्रा में जो fixed deposit है FD आप बोल सकते है उस पे जो आपको interest है वो provide करवात है जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे 40% ह 30% है सो क्या है हाँ पे possibility हो सकती है डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे सनमश्कर दोस्तो मेरे नाव रिंकू आप देख रहे है रेगा फिलिक इन्फो सबसे पहले तुमा बेसिक सा है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कुछ बाते हैं वो आपको बताना जाओंग होते हैं जो पैसे निकालते हैं वो बंद कर दिये जाते हैं RBI के माध्यम से क्योंकि RBI एक body है जो regulate करती है ठीक है तो यहाँ पे अभी क्या है इंडिया में crypto को कोई regulate नहीं करता है तो ऐसी कोई body नहीं है कि जो fund है उसकी कोई guarantee ले ले सेम केस में हाँ पे जब हम किसी भी coin मे fix deposit करते हैं यानि कि SIP करते हैं किसी भी exchange पे जो exchange को हम पैसा दे रहे हैं जो fix deposit कर रहे हैं जितने भी दिन के लिए वो पैसे पे जो हमको interest मिल रहा है जैसे अब यहाँ पे हम coin dcx के example ले कि bitcoin पे हमको 4.75% का जो interest मिल रहा है यह annually है यानि कि साल बर का है तो आप इसको monthly मत में आप जितना deposit कर रहे हो उस पे आपको मिल रहा है तो ऐसा तो है नहीं कि यह अपने पास रख लेंगे और simply वो automatically increase होता जाएगा नहीं यह लोग उसको या तो margin trading में use करेंगे liquidity provide करवाने के लिए या future trading में liquidity provide करवाने के लिए या फिर किसी को loan देंगे and उनसे interest लेंगे and जो इनको interest मिल रहे है वो जादा होगा आपको कम दे रहे हैं तो आप भी कुछ सामने वाला भी कुछ बट कई बार इसी में लोचा हो जाता है सामने वाला default कर देता है जैसे bank loan दे देता है और सामने वाला देता ही नहीं है bank दिवालिया हो जाता है आपको भी पता है कि bank को क कितना पैसा डूब है, ऐसा नहीं है कि वॉल्ड कोई छोटा मोटा प्लेटफॉर्म था और सिंपली वॉल्ड ने जान पूछ के अपने जो deposit withdrawal है ट्रेडिंग वो बंद किया है, क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में 200 million worth of जो asset है वो withdrawal हुए है क्योंकि लोग अभी क्या कर रहे है international exchange भी shift हो रहे हैं ट्रेडिंग के लिए और जो वॉल्ड है उसने आप माम सकते हो कि जो fund है, वो interest पर अल्रेड़ी कुछ जो company है उनको दे रखा था वो default कर रहे हैं, अब बात करते हैं अपने वीडियो के topic के उपर so यहाँ पर क्या coin d6 पर भी fund रखना safe नहीं है क्या है है हाँ पर जैसे world के साथ हुआ है वैसा ही coin d6 के साथ हो सकता है क्योंकि coin d6 भी high interest हमको provide करवाता है हमारी staking के उपर and landing के उपर जैसे कि आप यहाँ पर landing के उपर देखेंगे so बहुत सारे coin है and यहाँ पर जो interest rate आप देखेंगे bitcoin पर 4.75 वैसे ही आप यहाँ पर और भी देख सकते है and सबसे जादा जो interest rate है I think कि 18% तक आपको मिलता है again यह पूरे साल बर में आपको मिलेगा वो interest है and यहाँ पर अगर आप USDT में भी देखेंगे so आपको 13% के something जो interest rate है वो आपको मिलता है अब यहाँ पर जो भी आप simply coin को यहाँ पर जो lending है वो कर रहे है याँ कि आप मान लीजिए FD कर रहे है fixed deposit कर रहे है जो भी आप जित्ते भी दिन के लिए कर देते हो वो आपका पैसे यहाँ पर lock हो जाता है याँ कि coin lock हो जाता है और exchange उसको liquidity प्रवाइड करवाने में या किसी को simply loan देने में यूज करता है यहाँ पर exchange जहाँ पर भी यूज करें आपको तो simply वो जो भी return है वो प्रवाइड करवाता है अगर default होता है और बहुत बड़ा होता है और exchange को जो रिजर हो है वो कमपड़ जाता है फिर exchange को issues होना start हो जाता है जैसे world के case में हुए है यहाँ पर जो नीरत जी है CoinDCX के co-founder है उन्होंने यहाँ पर simply tweet किया है और यहाँ पर यह कहते हैं कि हमारा जो first priority है यानि कि first जो हम रखते हैं वो रखते हैं कि users का जो पैसा है simply वो हमेशा safe रहें जो fund है वो safe रहें उसके अलावा इनका कहना है कि मेरी advice है सभी लोगों को यानि कि सभी users को मेरी एक सला है advice है कि वहाँ पे आप कभी भी अपना जो deposit है fund वो ना करे यानि कि जो coins है वो deposit ना करे जो आपको offer कर रहे है high interest rate यानि कि मान लीजिए normally कोई exchange आपको 5%-6% दे रहा है जैसे binance देता है 8%-10% दे रहा है बट कोई ऐसा exchange है या lending platform है आपको 20%, 30%, 40%, 50% दे रहा है मान लीजिए सो वहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा high risk बन जाता है आप कमाने की जगा वहाँ पे गवाईद होगे अगर आप भी lending and staking किसी भी exchange में करते हो make sure करो उस coin में करो उस exchange में करो जहाँ पे आपको कम से कम interest मिल रहा हो कम से कम आपका जो पैसा है उसके डूबने के chances बहुत कम है क्योंकि जो लेंडिंग होती है वो हमेशे ही यानि कि fixed deposit हमेशे ही risky होता है क्योंकि आपका पैसा आप deposit कर रहे हो और उस पे interest कमा रहा है तो जो आपने पैसा deposit किया है वो कहाँ पे अच्से से utilize किया जा रहा है यूज हो रहा है बैंको की तरह ना हो कि किसी को भी उठाके loan दे दिया उसके बाद में और default पे default और फिर हम लोगों को problem होती है इस बात का खास कर ध्यान रखना है कि जो crypto lending है and borrowing है यानि कि loan पे उदार लेना ये आप्शन यहाँ पे जो आपको previous चल रहे हैं मैं तो simple सा आपको यही बोलूँगा कि आप जहां पी भी पैसा fix deposit कर रहे है इस समय careful तरीके से करे and उतना ही पैसा करे जितना आप afford कर सकते हो अगर कोई भी action default करते हैं आपको देने में इसके अलावा कहते हैं कि coin DCX simply पहले से ही जो अपना risk management है और करके चलता है जो इनका mechanism है इनका जो भी आप बोल जाकते हैं कि जो earn system है इसके अलावा इनका lending is taking है so यहाँ पे coin DCX तो फिर भी बहुत कम यहाँ पे provide करवा रहा है interest बट यहाँ पे जो bid BIN से यह काफी ज़्यादा करार है क्योंकि trading नहीं होगा तो यह लोग पैसे ही नहीं कामा पाएंगे so मैं तो अपना जो fund है जादा तर वो hardware wallet में रखता हूँ but इस से मैं जो custom duty है उसके काफी issues है वैसे पहले भी रहते थे बट अगर आप afford भी नहीं कर सकते हो या फिर आपका उतना बड़ा portfolio नहीं है तो decentralized wallet है आप वो यूज कर सकते हो software wallet अगर hardware wallet आप simply नहीं मंगवा सकते afford नहीं कर सकते जासे software wallet में हो गया safe pal हो गया उसके अलावा trust wallet but trust wallet personally मुझे काफी अच्छा लगता है बाकि आप अपना खुद का research भी जरूर करें उमीद गरता हूं कि आप सब एक वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो like कीजी शेयर कीजी मैं भी लोगा एक और ऐसे interesting वीडियो में तब तक के लिए चैहीन वन्दे मात्रयम अस्ते रहिए नसकराते रहिए